मेरे पास 1,00,00,00 दॉलर्स हैं और उनके पास 1 घंटा है इन्हें खर्च करने के लिए मैंने तुम सब को बुलाया है तुम्हें पता है न क्या करना है 11,000, 13,000, 13,000 ऐसा ही कुछ असल में बैंक ने मुझे और कैश नहीं दिया इसलिए तुम्हें मिलते हैं ये gift cards यह स्टॉप वॉच मैंने शुरू कर दी है तुम्हारे पास एक घंटा है खर्च करने के लिए तेरह हजार या चौदा या पंद्रा पता नहीं कितने हैं हजारों डॉलर्स है तुम सब के पास जाओ अभी से अगर तुमने एक घंटे में खर्च नहीं किये तो मैं वापस ले लूँगा जानते हो ना मैं चीजों के पीछे नहीं भागता है तुम मैंने कुछ पैसे नौथ कैरोलाइना में उसके लिए चिपा के रखे हैं मैं उसे अभी फेस्टाइम करूँगा उसे अपने हिस्से के हजारों डॉलर्स खर्च करने होंगे वहीं नौथ कैरोलाइना में और ये लोग यहां करेंगे मैं चाहता हूं तुम नीचे वेयर हाउस में जाओ और वहां पर बड़े ड्रॉर में देखो जाओ जल्दी बड़े ड्रॉर में ओ ये हां ठीक है कुल तुमारे पास एक गंटा है इन्हें खर्च करने के लिए जाओ मज़े करो मुझे सब बताना मुझे बहुत सारे पैसे दिये गये हैं और व्लॉग बनाने को बोला है मुझे तो पता भी नहीं कि किस पर खर्च करो तो अभी हम कोई लिफ्ट दे रहा है हमें वो कह रहा हमसे पैसे लेगा हमने उन दोनों से पहले उबर बुक कर लिया हम टाइम वेस्ट नहीं करने वाले तुम आज कितना पैसे कमा लोगे चार सूँ अच्छा अगर मैं उसे डबल कर दू तो हमारे साथ पूरा दिन चलोगे हाँ कोई प्रब्लम नहीं आज का पंसल ड्राइवर दरसल हमें स्टोर में वीडियो निकालना एलाओड नहीं था तो चलो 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 एक सेकंड रुको तो तोस्ति ये देखो ये कितने अच्छे है ना इसमें बारा नबर साइज है क्या ठेक है तो गाइस मेरी मॉम ने कभी भी पचास डॉलर के उपर का हैंड बैग नहीं खरीदा है तो मैं उनके लिए ये खरीदना चाहता हूँ सबसे पहले हम बेस्ट बाई में जाएंगे मुझे यहां अच्छा लगता है सबसे पहले हम बेस्ट बाई में जाएंगे मुझे यहां अच्छा लगता है मेरे पास तो मुझे गेमिंग पीसी चाहिए मॉनिटर चाहिए और कम्प्यूटर भी और एच्पी ओमिन्स मैं आपको दिखाता हूँ एच्पी मुमिन्स कहा में लेंगे ठीक हम वेट करता है मैं काउंटर पर वेट करता है जेक टाइम वेस्ट नहीं करने वाला बिलकुल नहीं करने वाला इतने में मैं मैंरे सिर्फ वेग ही खरीदा है बढ़िया ग्राइन टोटल 49 49 89 अब मैं एक फोन लूँगा क्योंकि मेरा रीसेंट वीडियो में फोन तूट गया था ये चल रहा है तुम्हें पूछ भी कैसे सकते है तो थोड़े और पैसे खर्च करेंगे मुझे चाहिए एक आइफोन एक्स आइफोन एक्स? हाँ, मुझे ये चाहिए ये वाला? हाँ एक हजार डॉलर हमने खर्च किये 63 hundred डॉलर अभी तक? और मैं भूली गया था कि न्यू यॉक में ट्राफिक, चीज और पीज़ा जैसा है ये एक मेटाफोर है मुझे बोला गया है कि मेरे पास एक घंटा है और मुझे पता है कि मेरे पेरेंट्स को उनके घर के लिए कुछ चीजे चाहिए तो मैं सबसे पहले लोज में जाना हो, जल्दी से मुझे जल्दी जाना होगा मुझे धक्का मत देना पीस मुझे कुछ करना है, मुझे खरीदना है तो मैं यहाँ पर हूँ इस dishwasher section में मेरी मा को सच में एक dishwasher की जरूरत है हमारा खराब गया तो नया लेना है मेरे ख्याल से मैं ये वाला लूँगा मेरी मा को vacuum भी खरीदना है मा को चाहिए एक roomba ताकि उनके बिना भी घर में जाड़ू लग जाए सबसे आखिर में जो हमें चाहिए वो है windows तो मेरे parents के windows बहुत पकवास है वो बहुत बतले है यहाँ पर इतने नहीं है जितने चाहिए तो मैं उन्हें online order करूँगा तो मैं आज उनके लिए पैसे दे दूँगा पर मुझे वो आज नहीं मिलेंगे तो वो मेरे parents के घर में directly deliver हो जाएंगे टोटल हुआ है 4,279 dollars और 34 cents हमारे बस ज़्यादा time नहीं है तो चलो 22 minute हो चुके हैं और हम अभी तक अपनी पहली location पर भी नहीं पहुँच पाए हैं और बाकि सब तो शायद घबराए हुए होंगे मैं शायद उन्हें थोड़ा extra time दूँ लेकिन मैं ये उन्हें बाद में बताऊंगा तब तक उन्हें थोड़ा हड़ बढ़ाने दो खेर देखते हैं ठीक है तो हम पहले स्टोर में आ गए हैं और चालीस नहीं अल्मोस्ट चवालीस मिनिट सोचुके ना कोई बात नहीं ये असली टाइम नहीं है ना तुम लोगों को एक extra घंटा मिलता है बढ़िया पहले हम मेरी बहन के लिए Macbook Air खरीदेंगे तो तुम्हें एक Mac खरीदने वाले हों और मेरी कजन के लिए Gaming Computer Gaming Computer और हम दो fridge खरीदेंगे Two Fridges हम अभी fridge ओर्डर कर देंगे मेरे पेरेंट्स और केटी के पेरेंट्स के लिए तुम्हारे पेरेंट्स के तरफ से मैं गले लगाता हूँ क्या तुम्हारे पास यह 199 वाला Monitor Stock में है हाँ है आप देखना चाहेंगे ठैक्स दोस्त वैसे नॉमली मैं ऐसे चैलेंजिस में पार्टिसिपेट नहीं करता हूँ लेकिन यह थोड़ा लोल नी लग रहा है हम चाहते हैं तुम भी थोड़े मज़े करो भले ही तुम मुझे इस शड़ट में काफी छोटा महसूस करवा Gomap gue टम्हों गान जा रहे हैं हम जा रहे हैं स्प्रिंड स्प्रिंड डू स्फ्रिंड स्फ्रें टेस्ट अच्छा है, यह बहुत बड़ी होट होगे तुम्हारे डाट ने कहा था कि तुम्हें क्रिस्मस के लिए कुछ चाहिए मैंने कहा मुझे प्लेस्टेशन 4 चाहिए कौन सा गेम तुम्हें तो पताई होगा नया स्पाइडर में परफेक्ट, हम ले आएंगे क्या? बस सब्सक्राइब करना होगा प्यूटी पाइ को यूट्यूब पर अब मैंने पहरी उनको सब्सक्राइब किया है परफेक्ट, तो अभी सब्सक्राइब करो Mr. Beast को मैंने उनको भी किया है और ये लोग बेस्ट है, ऐसा मैंने कुछ नहीं गाता ना की 300, तो शायद मैं थोड़ा और खर्च कर सकता हूँ, ठीक है, तो हमरा टोटल हुआ है, 17, 11, 99, मैंने एक 65 एंच 4K मस्ट टीवी ले लिया है, ठीक है, तो जिम ने जो मुझे पैसे दिये हैं, उससे मैं आपनी बीवी के लिए एक नई वैन खरीदूँगा, पर ये कोई ये पूरी तरह से मेनी वैन है, पर ये सारे फीचर्स के साथ है, शायद उसे पसंद आए, क्या मुझे एक औरकुलस मिलेगा, और आपका और कुछ चाहिए, यहाँ पर हमारे पास इंस्पार एंड गेमिंग कंप्यूटर्स है, ये कितने के हैं, ये कुछ 1500 डॉलर्स के हैं, क्या मुझे तीन मिलेंगे, तो मैंने अभी तीन कंप्यूटर्स खरीदे, अप्रूव परते हो, ये मुझे बहुत अच्छा लगा, ये बहुत ही अच्छा है, खरीद लो, थैंक यू, वहाँ चलकर देखते हैं, तो मैं नेट्वोर्किंग केबल चाहिए, हाँ, 25 डिलो, हम ये ठीक है, तुम उठा लोगे, हाँ, उठा लिया, हाँ, सर आप उस तरफ चले जाए, मजा रहा है, हाँ, बिलकुल, बहुत हाँ, ठीक है, तो हम लुई में है, मैं अपनी बीवी को एक लुई बैक देना चाहता था, यू यू यॉक सिटी से, जैसे उसे हमेशा चाहिए तो वो अब पसंद कर रही है, मैं उसके लिए कुछ चुनने वाला हूँ, और उसके बाद अपनी मॉम के लिए, मैं अपनी मॉम के लिए ये लेने वाला हूँ, और ये मुझे पढ़ रहा है, हजार डॉलर्स का, ये ठीक है, हाँ, कोई दिक्कत है, मॉम के लिए कुछ भी, के लिए कुछ भी मेरे फोन के तो बैटरी चली गई है तो लगता है तुम लोगों के पास ज्यादा टाइम है क्योंकि मैं टाइम नहीं देख सकता अगर मेरे तुम क्या कर रहे हो? अपने डाड के लिए एक वाच ले रहा हूँ क्योंकि उन्होंने पिछले साल जो दी थी उसे तोड़ दिया था मैं उनके लिए ये वाली सोच रहा हूँ लेकिन साइड वाली मेरे लिए, शायद से मैं कन्फ्यूज हो रहा हूँ दोलों में ये पॉफेक्ट है, मैं जिमी को थैंक्यू कहना चाहता हूँ क्योंकि उसी की वेज़े से मैं सबको क्रिस्मस प्रेजन दे सकता हूँ और ये साल बहुत मज़िदार होगा हम आगए अपने बेस्ट फ्रेंड के पास तो जैसा कि हमने कहा था कि अगर तुम मेरे साथ चलोगे तो मैं तुम्हें एक्ष्रा पे करूँगा तो ये रहे 800 डॉलर, तुमने कहा था कि तुम 400 कमाओगे तो ये रहा तुम्हारा डबल है थैंक यू सो माच यह लोग दुनिया के सबसे मस्द बंदे हैं तो सभी लोग बस दौड रहे हैं सब्वे जा रहे हैं, टैक्सीज ले रहे हैं हमारे पास परसनल ड्राइवर है डीजे जे फाइव यार क्या बात है हम यहां आ गए हैं, हम गूची जाने वाले हैं ठीक है, तो हम गूची स्टोर में आए हैं और उनके पास यह दो अलग वालेट है और मैंने सिक्का उच्छाला और उसमें मैं यह वाला जीत गया तो अब मैं यह वाला ले रहा हूँ तुमने क्या लिया एक गूची बैग तो, हे गाईज, यह कौन हो सकता है क्योंकि एक्रिस तो जिमी के साथ है ठीक है तो अब तक क्या-क्या खरीद लिया है मैंने दो डिजाइनर बैग्स लिये एक वालेट लिया शूज लिये और एक आईफोल लिया बढ़िया, मैं बस यह जानना चाहता था कि सब ठीक ठाक चल रहा है ना हमारे पास कितना वक्त है तो अब मैं जाकर देखता हूँ कि मुझे कहीं से रिम और नए टायर्स मिलते हैं क्या मैं एकसाइटेड हूँ ठीक है दोस्तों तो मैं पहुँच गया हूँ रिम शॉप में तो इन टायर्स का टोटल हुआ है उननिस सो डॉलर्स एक सेंट भी उपर ने क्या राउंड फिगर है कि आपके पास बहुत सारे मॉनिटर्स हैं मुझे बहुत सारे चाहिए शायद नौ ये वाला तो हमारे पास पहले सही है न ठीक है दो ले ले लें ये कितने के हैं 280 मुझे ऐसे 86 हमारे बास दो ये है तो मारे पास बस दो है तो जो नीचे पड़ा है इतने सारे मॉनिटर्स हैं आप क्रिस तुम एक मैक बूप ले रहे है तो मेरी बहन पिछले 8 सालों से एक ही मैक बूप यूज कर रही है तुम अपरी बहन के ने ले रहे है ये ये बहुत अच्छा है मैं पेकर देग तो मेरी पहली खरीदारी है 600 डॉलर्स क्रिस तो 6,000 प्लस 600 मैंने 6,600 खर्च की तुम अच्छा काम कर रहे हो मैं खाली हो रहा हूँ पैसे खर्च करने में उस्ताद हो तुम थैंक्यू गाइस तुम लोगों ने अच्छा काम किया तुम अपनी बहुत प्यार है मैं अभी तक उतने खर्च की हैं तुमने अभी एक हजार और खर्चे तुम्हार पस कितने बचे हैं हमारे पास 6,000 बचे हैं और हम वो 6,000 रुपे लेकर यहां रखेंगे और उसे अपनी जेब में डाल कर जमीन खरीदने चले जएगे तो मेरे अंकल के पास 2 एकर की जमीन है हम उनसे वो खरीदने वाले हैं मैं और केटी उस पर अपना घर बनाएंगे बेसिकली इन पैसों का कुछ हिस्सा यह घर की डाउन पेमेंट में दे रहा है क्या आप बाद है लड़का जिम्मेरा रहा हूँ मैं ऐसा ही हूँ लास्ट टाइम मैंने राशन खरीदा था यह वो बोरिंग का बाकि सब लोग गैजट्स खरीद रहे थे और मैंने एक Macbook खरीदा है Best Buy से और साथ ही एक Gucci Watch जो मैंने पहनी चैनलर लेकिन यह Mac तुमने अपने लिए नहीं अपनी Girlfriend के लिए खरीदा है हाँ मैंने यह मेरी Girlfriend के लिए लिया है Girlfriend Chris हो नहीं सकता रखो कैसे तुमने मुझे जो पैसे दिये थे वो यूज किये और एक Lambo भाड़े पर ले ले सच में तुमने यह सब कब किया अब जो भी दोस्ती क्रेजी है कैसा लग रहा है तोड़ा show off करना होता है न सही यार मैंने इस कार के लिए एक हजार डॉलर दिये एक दिन के लिए एक घंटे बाद या लगबग दस घंटे बाद इन्होंने ये खरीद है मैंने लिया एक Macbook Air, एक Gaming Computer, दो Fridge, एक Crib, एक Stroller, दो Visa Gift Card, एक Gucci Watch और मैंने 6000 देकर अपनी जमीन के लिए डाउन पेमिंट कर दिया है, जहां मैं अपना घर बनाऊंगा मैंने Gaming Computer लिया, Predator Monitor लिया, दो Dell Monitor, एक Maos, एक Keyboard, दो जूते लिए Gucci से दो डीजल की Watch लिया, iPhone XR लिया, Sony Headphones लिया, Gucci Wallet लिया, Gucci Purse लिया, Louis Vuitton का बैग लिया, PS4 लिया, Spider-Man की CD लिया, और 800 रुपे उबर वाले को दिया, मैंने तीन Joggers लिये, जो Comfortable है, और एक PewDiePie Chair लिया, जिससे मेरा भाई PCD से लड़ सके, Balancy आगाज लिया, Gucci का बैग लिया, Gucci का Sweatshirt लिया, और Balancy आगा, और 5000 मैंने कार में डाले, मैंने दो iPhone XS खरी दे, मैंने लिया, MacBook Pro, मैंने लिया है, Gucci sweatshirt, Gucci wallet, मैंने Gucci watch लिया, मैंने लूई विटान sunglasses लिया, और मैंने 3000 अपनी car loan में भरे, ठीक है, तो मैंने अपनी वाइब के लिये, Louis purse लिया, और फिर उसके लिये, एक mini van खरी दी, तुम्हें फसाया गया है, फसाया, मैंने खरी बीस नहीं